हमारे भारत देश की पहचान दुनिया भर में सबसे अधिक दार्मिक देश के तौर पर की जाती है जहां लोगों के बीच कई तरह की माईयताएं प्रचलित हैं जैसे कि लोगों का मानना है कि अगर बिल्ली रास्ता काटती है तो यह आपके लिए अशुब होता है ऐसे मैं संबंदित व्यक्ती अपना रास्ता बदल लेता है या फिर किसी और के जाने के बाद उस रास्ते से जात है ऐसी माईयता है कि अगर बिल्ली रास्ता काटती है तो हमारे साथ कुछ बुरा या नुकसान होता है इसी डर से लोग अपना रास्ता बदल लेते हैं लेकिन हर मामले में बिल्ल का रास्ता काटना अशुब नहीं होता है अगर बिल्ली बाई से दाई तरफ जाते हुए आपका रास्ता काटती है तब आपके लिए अशुब माना जाता है वैसे आपको बता दें कि बिल्ली सिर्फ अशुब ही नहीं बलकि कुछ शुब संकेत भी देती हैं ऐसे में आज आपको बिल्ली जी जुड़ी कुछ अहम संकेत बता रहे हैं इससे पहले आपको बता दें कि बिल्ली राहो की सवारी है और राहो इग्रह सग्रह है जिसके कुंडली में आने से आपका सामना कई तरह के परिशानियों के साथ होने लगता है बिलियां देती हैं ये संकेट अगर आपके घर में बिली रो रही है तो यह इस बात का संकेट दे रही है कि आपके साथ कुछ अन्होनी होने वाली है अगर बिल्ली आपके घर में या घर के आसपास लड़ रही हैं तो यह इस बात का संकेत है कि आपके घर में या किसी और से जगड़ा हो सकता है अगर दिपावली के दिन बिल्ली आपके में घर में आती है तो यह आपके लिए शुब माना जाता है इस दिन बिल्ली आने से आपके घर में पूरे साल मालक्षमी का वास होता है अगर किसी सोय हुए व्यक्ति का बिल्ली सिर चाटने लगे तो यह इस बात का संकेत है कि आप किसी सरकारी मामले फसने वाले हैं अगर बिल्ली आपके पेर को चाटने लगे तो आपके लिए बिमार होने का संकेत है अगर बिल्ली आपके सिर को कूद कर पार कर जाए तो समझे आप किसी तकलीफ में पढ़ने वाले हैं आपके घर में रखे दूद को अगर बिल्लिक चुपके से आकर पी जाती है तो यह आपके लिए शुब नहीं माना जाता यह इस बात का संकेत है कि आपके घर में रखे धन का नाश हो सकता है